हेलो my dear friends, आज मैं आप सभी के साथ में हेल्दी हलवे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। सुनकर हैरान हो गए होंगे ना, हलवा हेल्दी कैसे हो सकता है? तो फ्रेंड्स हो सकता है, वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। और आप देख सकते हैं ये हेअल्थी हलवा कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है, देखकर ही खाने का मन कर रहा है ना। और भाई क्यों ना करे, स्वीट क्रेविंग्स किसे नहीं होती। तो फ्रेंड्स चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मुझे और पर्सनली जानना चाहते हैं तो आप मुझे instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। instagram लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये हलवा बनाने के लिए यहाँ पर मेरे पास है कुछ शकरकंदी। जी हाँ, ये हलवा हम शकरकंदी से बनाने वाले हैं, जिसे हम इंग्लिश में स्वीट पोटैटो भी कहते हैं। इन्हें मैंने रोस्ट करके रखा हुआ है। ये शकरकंदी को मैंने कुकर में रोस्ट किया है। और अगर आप जानना चाहते हैं कि कुकर में ये शकरकंदी रोस्ट कैसे करनी है तो उसके लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। उसका मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से रोस्ट हुई है। अगर आप रोस्ट नहीं करना चाहते हैं तो आप शकरकंदी को बॉईल भी कर सकते हैं। हमेशा ही रोस्ट की हुई शकरकंदी बॉईल की हुई शकरकंदी से ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये देखिए मैंने बाकी भी शकरकंदी छील ली है। और ये देखिए ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। बस इन्हें हमें क्या करना है, अपने हाथों की हेल्प से इसे क्रश कर लेना है। तो सारी शकरकंदी को हमें रफली क्रश कर लेना है, ज़्यादा महीन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो चलिए एक कढ़ाई ले लेते हैं। Shakarkandi ka halwa हमेशा नॉन स्टिक कढ़ाई में ही आप बनाइएगा। अब इसमें हम डाल देते हैं एक छोटी चम्मच शुद्ध देसी घी। यहाँ पर मैं एक छोटी चम्मच डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हैं तो इसे टोटली स्किप कर सकते हैं। बस ध्यान रखें नॉन स्टिक कढ़ाई ही यूज़ कर रहे हो आप। और अगर आप इसमें और घी डालना चाहते हैं तो भाई आपकी श्रद्धा है, आप इसमें और घी भी दिल खोल कर डाल सकते हैं। घी में भुना हुआ हलवा और अच्छा लगेगा। अब इसमें हम डाल देंगे शकरकंदी, जो कि हमने रफली क्रश करके रखी हुई है। और अब इसे हमें अच्छी तरीके से भूनना है। करीबन पाँच से दस मिनट लग जाते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपकी फ्लेम कैसी है। अगर आप लो फ्लेम पे इसे भूनेंगे तो करीबन दस मिनट लग जाएंगे और अगर हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ये जल्दी भुन जाएगा। बस ध्यान रखें, अगर आप हाई फ्लेम पे भून रहे हैं तो इसे कंटिन्यूसली चलाते रहें, वरना ये आपका हलवा नीचे कढ़ाई में लग जाएगा और जल जाएगा।
तो ये देखिए, भूनते भूनते आपके जो शकरकंदी है उसका जो कलर है वो चेंज हो गया है। लाइट ब्राउन से हल्का सा डार्क ब्राउन में कलर कन्वर्ट हो गया है। ये इंडिकेशन है कि जो हमारा हलवा है अच्छे तरीके से भुन चुका है। क्योंकि ये shakarkandi ka halwa है और स्वीट पटेटो अपने में ही काफ़ी ज़्यादा स्वीट होता है और आप कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो इसमें चीनी डालने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर कोई इसमें चीनी डालना चाहता है जो थोड़ा ज़्यादा मीठा खाते हैं तो इसमें आप चीनी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं दो चम्मच चीनी डाल रही हूँ। हलवे में हमेशा हम पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल करेंगे, साबुत चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, वरना जो आपका हलवा है वो कड़क कड़क हो जाएगा। चीनी डालने के बाद हलवे को अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। और चीनी डालने के बाद हमें हलवे को ज़्यादा देर नहीं पकाना है, वरना हलवा कड़क हो जाएगा। और ये देखिए हमारा हलवा बिल्कुल बनकर रेडी है। और ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, देखकर ही खाने का मन कर रहा है ना। तो फ्रेंड्स, अपने घरों में यह हलवे की रेसिपी एक बार ही ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगी और हेल्दी है तो आप ये हलवा कभी भी बनाकर खा सकते हैं, अपनी स्वीट क्रेविंग्स को शांत कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाइए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.